तो कैसे हो महारतियों आ चुके हैं एक और दंगल वाली वीडियो लेके और हाँ पिछली वीडियो में न वो बोड था या कोई बंदा अब मुझे बस कमेंट करके बताना एनिवेज आचुके हम लोग पोचिंकी में और मुझे एक बंदा दिखा जो की छट पे पता नहीं क्या कर रहा है तो भाई इसे हम लोग मारा और हाँ बहुत ही खतरनाक वीडियो होने वाली है तो बस अब सुरू से लास्ट तक देखना वाई हम लोगोंने कर लिये पोचिंकी किलियर लेकिन डेटा कहां गया पता नहीं भाई पूरा इतना अच्छा यहां पे मैं घुमके जाता हूँ क्योंकि सामने जाओंगा तो कोई कैम कर रहा हूँ ऐसे ही कैमपर लॉबी है यहां पे तो भाई पूरा मैप घुमने के बाद आ चुके हैं ड्रॉप के बास फाइनली और मुझे मिलती है ऑग है जी योजवल तो मुझे लेना पड़ता है और और आग को लेने के बाद मतलब आगे की वीडियो देखो अगर आपको अच्छी लगे न तो प्लीज वीडियो देखे जाया मत्कुरो बस लाइक कर दो तो यहां पर भाई मैं आ चुका हूँ वस यहां पर रीच के पास और सामने मुझे दिखा डास लिया और भाई मुझे लगा यहां पर बंदे वगत मैं तो घुमके जाता हूं तो अब अचानक भाई देखो क्या होता है तो भाई पीछे से इतनी खतरनाक वाली इस्प्रे मिली ना वह अलग बात है कि मैं नहीं मारा लेकिन मेरी गाड़ी पूरा मतलब फुट नहीं वानी थी तो देखो भाई क्या होता है जैसे ही मेरी यहां पर गाड़ी पल्टी अब मुझे लागा मैं मर जाऊंगा अचानक स मैं यहां पे कुदा और तो रहा मतलब हिल विल लिया और अब टाइम था वाई रस करने का तो अब अब वीडियो देखो कैसी लगी आप बस लाइक कर देना प्लीज तो भाई आगे ना पूरी फाइट होती है अच्छी खासी ठीक है और यहां पे मेरे पास भाई स्कोप नहीं रहता है रेड डॉट और होलो के अलावा और भाई मेरे पास गाड़ी भी नहीं रहता है तब ही अचानक भाई मैं सोचता हो कि हाँ पीछे एक स्पॉन गाड़ी होती है और लकीली भाई गाड़ी मिल भी जाती है तो अचानक भाई हम लोग गाड़ी लेके जाते हम लोग क्या मतलब मैं गाड़ी लेके जाता हूँ और वहाँ भाई बंदे को रस करने तब ही भाई देखो क्या होता है तो भाई मुझे एक मिलता है डासिया और डासिया में वी एक ही बंदे थे तो भाई इसे मारना तो बनता है और सामने ना भाई फ्लेयर ड्रॉप था तो भाई इसे पता नहीं क्या होता है भाई इसे लगलब स्वरा मारते हैं और पता नहीं सिंगल बनता था लेकिन मार तो अच्छे लगे ना तो भाई बस बैठो मद लाइक कर दो यार यह फ्री है पस अप मोटिवेट किया करो भाई मेहनत लगती है इसे वीडियो बनाने में तो भाई यहां पे मैं सीधे जाता हूँ घर की तरफ और अब देखो क्या होता है भाई मतलब भयानक वाली यहां पे स्प्रे मुझे मिलती है और भाई देखो कैसे कैसे बसता हूँ गाड़ी मेरी आलमोस्ट पूरी आलमोस्ट पढ़ती है तब ही यहां पे मैं रीच का सायता से रोकता हूँ और बस घर में जाते है क्योंकि भाई पीछे भी घर है और वहां स तो यहाँ पे ना भाई मुझे एक बंदा दिखता है पता नी वही कर क्या रहा था तो भाई इसे सबसे पहले हटाते और बचे इनके तीन वंदे तो भाई आप इसे मारना है तो भाई मैं नेड करता हूं यहाँ पे क्योंकि ना उसे मतलब खतम करना इंपॉसिबल सा हो जाता तो भाई दूसरा नेड फटने से पहले ही ना बंदा मर जाता है तो कहने का मतलब यह है कि बंदा पहले नेड से कुछ जादे ही डैमेज हो गया था एनिवेज बचे यहाँ पे तीन वंदे और भाई अब आप वीडियो देखो अगर आपको फाइट मिले ना तो भाई बस अब लाइक कर देना तो मुझे एक बंदे यहाँ पे मिले और पता नहीं क्या कर रहे के साथ रस कर रहे थे कहने का मतलब उपर भी बंदे है तो यहाँ पे दो बंदे इनके डाउन हो चुके है और मतलब कील पूरा लेना चाहिए मतलब कील लेने का बंद आपको satisfaction वाली नहीं आते फिर भाई मुझे मिलते हैं तीसरा बंद आपका नहीं बहुत क्या रहे तो इसे भाई हम लोग खा जाते और यह पता नहीं यार चज्या कूच जाता है पता नहीं कैसे यह नौक हो गया था बीच में लेकिन वह स्प्रिंट करके भाग जाता है अपना पूरा जा जरूरी था लूटना और भाई हिल्थ नहीं था और जोन भी आ चुका था तो भाई लूटना बहुत जरूरी है फिर एस्मोक का अपना यूज करते हैं और लूटते हैं यहां पे और भाई थोड़ा पीछे जाते है क्योंकि गाड़ी मुझे मैं लेने ही जाता हू ना तो अचानक भाई सामने बंदा दिखते हैं और मैं लूट लिया था इनी के बंदे से 4-8 तो भाई इनके लास्ट बंदे को भी मैं कहा जाता हू कहने का मतलब यह है कि इसका पूरा स्कॉर्ड वाइब और जून ना मीनी जो ने स्टार्ट हो चुकी है और गाड़ी के नाम पे देखो भाई एक बार देखो यार है क्या यह गाड़ी मतलब पूरा मतलब अगर कुछ से भी ठूके भी ना तो भाई सीधे अपना लॉबी जाना कनफर्म है तो भाई कुछ कुछ करके जाते हैं और क्यूंकि मुझे पता था यहां पे हमने पूरा स्कॉर्ड खतम हो चुका कर चुके और पार करना है अब यह पानी पार करना है भाई जो आप फटती है ना वह मतलब लेवल फटती है तो भाई आ चुके है पानी पार करके जोन के अंदर और जोन के अंदर बन चुके है साप भाई देखो मैं प्रेफर नहीं करता हूँ क्योंकि मैं साप बनने के बा जोन मेरे साथ कभी बनता नहीं है कहने का मतलब यह है कि 4 alive है मुझे लेके और यहां पे भाई साब बना जरूरी है और सामने बन्दा दिखता है फिर उठके मारा बोला ना कि मेरे साथ लेट के नहीं मारा जाता है तो भाई यहां पे फिर लेट ते और मेरे पास थोड़ी loot की है फिर इस्प्रे करने में तो यहां पे सामने मुझे बन्दे दिखते हैं यूच के साथ और मैं यहां पे कुछ फाइट नहीं लेता क्यों मुझे पता नहीं है कि दो बन्दे एक टीम के हैं या अलग-अलग है तो अगर एक टीम के यह है तो अब तो सही है भाई लेकर अलग-अलग पोजिशन जाएगा तो मुझे लगा ना कि smoke सामने वाले पेटी से मैं ले लूँगा लेकिन भाई अनलकीली वहाँ पे smoke नहीं रहता है तो भाई देखो अब यहाँ पे गजब का कटता है मैंने साथ देखो मैं खोजा है smoke ही नहीं है यहाँ पे एनिवेज हम लोग जाते हैं और जोन की तरफ और फिर भाई मतलब जोन मेरे से पूरा उल्टा पता नहीं भाई क्या दूसमनी यह लोग को तो हम लोग जाते हैं यहाँ और हम यह कह सकते हैं क्योंकि fight नहीं हो रहा था तो पूरा मतलब दो team जो है वो एक ही है कहने का मतलब की दो team है यहाँ और एक मैं और एक जो डूसरी team है हमारी opponent वो वो दो और मैं कहने का मतलब 1v2 तो यहाँ पे हम लोग आ जाते हैं घर के तरफ और घर के तरफ जैसे ही जाते है न घर के अंदर भाई फिर से zone opposite side भाई मतलब PUBG वाले पता नहीं वो लोग क्या की है क्या नहीं समझ में नहीं आ रहा है एक भी zone मेरे पास नहीं आ रहा है फिर भाई मुझे zone के तरफ भागना के दिखा दूंगा तो मुझे भाई दिख चुके सामने बंदे आप भी देख लो यहाँ पर और बाई सामने ना पीछे दो बंदे और इस एक स्प्रे में ना बाई दोनों बंदे खतम भाई लाई कर देना वस अगर अच्छी लगी तो यहाँ मुझे मैं देख लेता हूं और सामने बंदे ना पीक कर रहे है मतलब मेरा खोपड़ी मतलब फोरना चाह रहे है और एक जगार आप रहो ना तो भाई खतम हो आप और मेरे पास लेवल 10 की भी हेलमेट और फिर भी कोई चांस ने तो यहाँ पर मैं देख चुका और भाई फायर किया फिर यहाँ पर मैं भाई जैसी भी हो अब बताना कोई भी मुझे इंप्रोव्मेंट के जरू होता तो आप कमेंट करके बताना बस नीड और बस प्लेयर आइड आइड आप कमेंट कर देना मैं आपको फ्रेंड को इस बेस दूँगा एनिवेज चिकन डीन डाह आज का कैसा लागा वीडियो ब कर दोर दोश्मेंट कर देना वीडियो प्रभा वीडियो जयंस बुखना भी मुझे टापको डाह वीड़ होता रह गीडियो आपको आपको बार झाल झाल